जब जब हम किसी भी व्यक्ति से एक ऐसे टाइम से जुड़ा क्वेश्चन करेंगे जो टाइम चला गया और पूछे करा क्या क्वेश्चन में, तो डिड यू, ये ठीक है आपका व्हाट डिड यू। एक गलती कर रहे हो पर तुम पता क्या, एक गलती दिखाता हूँ तुम्हें। आप सीधा पता क्या करो, टेक के बाद सीधा ब्रेकफास्ट बोल रहे हो, ये गलत कर रहे हो। एक हाँ, एक, एक दूसरी गलती क्या कर रहे हो, आप में से दो चार भाई साहब बोल रहे बार बार इन, ये दो बड़ी गंभीर गलतियां यहां पे आप कर रहे हो। अब देखो नाश्ते के अंदर घुस के तो आप कुछ खाने से नहीं, इन तो किसी एरिया के अंदर होता है, वो तो है नहीं। तो आज से याद ये रखना सर कि जो नाश्ता है, लंच है, डिनर है, इसके अंदर जो भी चीजें होती है ना सर, जो चीजें इनके अंदर हम खाते हैं, उसको या तो पूछो या फिर बताओ, कुछ भी करो। तो वहां पर जो प्रेपोजिशन है वो फिक्स्ड है सर, और वो प्रेपोजिशन इंग्लिश में फोर है। ये बड़ी जानदार प्रेपोजिशन, इसके चार पांच काम ऐसे हैं कि स्पोकन के बहुत सारे सेंटेंसेस ये कवर कर देती है। ये बिल्कुल सिद्धार्थ ठीक लिखता है, पर सिद्धार्थ पहले इन ब्रेकफास्ट लिख रहा तो वहां गड़बड़ होगी ना मुझे, तो आगे से कभी भी ये इन तो नहीं बोलना आपको। नाश्ते में, है ना, हिंदी में चढ़ा हुआ जैसे हिंदी में नाश्ते में, लंच में, डिनर में, हिंदी में तो कहते हैं में, नाश्ते में, लंच में, पर इंग्लिश बोलेगी for lunch, for dinner, for breakfast. Competitive exams के वाले बच्चों के लिए ये बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है प्रेपोजिशन का, याद रखना, तुम्हारे पेपर में आती है बात, पूछी जाती है। और मैं तो कई बार कहता हूं कि मुझे एक ऐसा सेंटेंस बताओ कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो एक्चुअल में बोलता ना हो, कोई ग्रामर की एक बात ऐसी हो जो दुनिया बोलती नहीं और पेपर में पूछी जाती हो। पर प्रॉब्लम यह है कि हम सोचते हैं यार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की इंग्लिश बिल्कुल अलग होती है, दिक्कत यहां चली हुई है। उसका एक पॉइंट ऐसा नहीं है सर जो आपके जीवन में प्रैक्टिकली लोग बोल नहीं रहे हैं या आपको जरूरत ना पड़े, बट हम बस सोचते हैं कि यार छोड़, वो तो ग्रामर है, वो तो वैसा है, पढ़ते ही नहीं उसको, सोचते भी नहीं, जबकि बहुत कुछ मिस कर रहे हैं वहां पे हम। आइए सर एक बार दोबारा से देखते हैं। अब पूछेंगे सर नाश्ता कितने, नाश्ते में क्या खाया, what did you take for, पूछना लास्ट नाइट डिनर में क्या खाया आपने, what did you take, what did you take in dinner या फॉर डिनर। दैट्स ग्रेट, एक बार फिर आने दो। What did you take for dinner last night, शाबाश, बहुत बढ़िया, लाजवाब, सही क्वेश्चन पूछा है। What did you take for dinner last night, right question. अब इसका जवाब देते हैं सर। अब जो जो चीजें आपने खाई तो आप कुछ नहीं करेंगे सर, आई टुक, और जो जो चीजें खाई उनका नाम लगाते चले जाओ, और जो आखिरी चीज आएगी ना उसके नाम से पहले एंड, और फिर वही अपना नाश्ते में फॉर ब्रेकफास्ट।
जी बेटा, हाँ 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 जी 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 बेटा। तो आइए एक जवाब के साथ बोलते हैं sir, bread and butter, bread and butter. I I took bread and butter for breakfast. नहीं, चार तो ब्रेड और एक गिलास दूध। हाँ हाँ बोलो बोलो। आई टुक, आप में से कुछ लोग सीधा सीधा क्या कह रहे हैं, I took four breads and a glass of milk. अब जरा देखिए बारीकी से sir, I took four breads and a glass of milk, जो आपके बोर्ड पे लिखा मैंने, ये गलत लिखा है। सबसे पहली बात सर, ब्रेड कभी नहीं गिना जाता, ब्रेड तो मटेरियल है। हाँ, ब्रेड के वो टुकड़े गिने जाते हैं सर, ऐसे वाले। और जब चीजें बराबर आकार में कटी हो, जैसे खीरा, जैसे सेब, जब चीजें बराबर आकार में कटी हो और उनकी गिनती करो या बताओ, तो उन चीजों के नाम के साथ अलग से एक वर्ड आता है, स्लाइस ऑफ। चार थे तो स्लाइसेस। तो बेटा जो आप ब्रेड सुबह लेते हैं वो स्लाइस में ही खाए जाते हैं, तो वहां पे आप बोलना चाहिए slices of bread, four slices of bread. चलिए तो फिर एक बार फिर बता दीजिए, मैंने चार ब्रेड और एक गिलास दूध। I took four slices of bread and a glass of milk. अब मैं आप लोगों को स्पीकिंग का अगला मंत्र देता हूं एक अच्छा स्पीकर बनने के लिए।